अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैर वाफ़ियत से होंगे। तो आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ सुपर हेल्दी और बहुत ही टेस्टी Recipe broccoli, aloo, shimla mirch और gajar की बहुत ही हेल्दी Recipe शेयर करने वाली हूँ, जो कि आप लोग को बहुत ही पसंद आएगी। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को पूरा देखिएगा और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ का broccoli लिया था और इसे बड़े टुकड़े में कट कर लिया है और इसे हम बॉईल करेंगे एक मिनट तक। यहाँ पे मैंने दो कप तक पानी ऐड कर लिया है और गैस को ऑन कर दिया और इसे एक मिनट तक उबाल लेंगे। पहले हमें इसे सिर्फ एक मिनट तक उबालना है, हम ज़्यादा नहीं उबालेंगे वरना हमारी सब्ज़ी ज़्यादा गल जाएगी। अब इसे हम निकाल लेंगे और एक साइड रख लेंगे। और यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू लिए थे और एक shimla mirch और एक gajar, सबको मैंने ऐसे बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है। और मसाले पाउडर में मैंने यहाँ पे टू टीस्पून धनिया पाउडर लिया है, वन टीस्पून ज़ीरा powder, half teaspoon black pepper, one teaspoon नमक। और साथ ही हमें ज़ीरा चाहिए तो यहाँ पे मैंने वन टीस्पून ज़ीरा ले लिया है। और एक लहसुन मैंने लिया था, दो अदरक के टुकड़े, इसे मैंने बारीक कूट लिया है। और एक मीडियम साइज़ के टोमेटो मैंने लिया है। और ये हरी प्याज है, मैंने इसे बारीक कट कर ली है, एक कप तक है। और ये सब्ज़ी जो अभी हमने बॉईल करके रखी थी वो ले लेंगे। तेल हमें चाहिए हस्बे ज़रूरत। तो अब चलते अपने नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पे मैंने गैस को ऑन कर लिया है और यहाँ पे एक कढ़ाई ले लेंगे। कढ़ाई जब हमारी अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें हम हाफ़ कप oil ऐड करेंगे। यहाँ पे मैं रिफाइन oil ऐड कर रही हूँ। और जब हमारा oil अच्छे से गर्म हो जाए तो हम इसमें broccoli ऐड कर देंगे और इसे एक मिनट तक हम फ्राई करके निकाल लेंगे। हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस इसको हाफ़ फ्राई करना है। गैस का फ्लेम हम मीडियम टू लो ही रखेंगे और इसे फ्राई करके एक मिनट में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे हमने फ्राई कर लिया है एक मिनट तक। अब इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सारी सब्जियाँ को निकाल लिया है एक प्लेट में। सब्जियाँ निकालने के बाद हम इसमें ज़ीरा ऐड कर देंगे अपना वन टीस्पून जो हमने लिए थे। ज़ीरा जब हमारा हल्का ब्राउन हो जाए तो हम यहीं पे हरी प्याज ऐड कर देंगे। इसे हम अच्छे से चलाते हुए हल्का ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। यहाँ पे मैंने नौ से दस हरी मिर्च ली है और एक कप तक हरी धनिया। हरी मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो हरी मिर्च को भी हम कट कर देंगे और इसे प्याज के साथ फ्राई कर लेंगे। और साथ ही हम सब्जियाँ भी ऐड कर देंगे। इसे एक मिनट तक फ्राई कर लेंगे। एक मिनट बाद हम टमाटर भी ऐड कर देंगे और मसाले पाउडर जो हमने लिए थे वो ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हम चला लेंगे और इसे एक मिनट तक फिर से फ्राई करेंगे। एक मिनट फ्राई करने के बाद अब यहीं पे हम broccoli ऐड कर लेंगे।
और इसे भी हम हल्के हाथों से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे और फिर इसे ढककर हम पाँच मिनट तक कुक करेंगे। गैस को हम लो रखेंगे, हमें लो फ्लेम पे एक मिनट तक कुक करना है इसे कवर करके। तो एक मिनट बाद हमारी सब्जियां थोड़ा हल्की गल चुकी हैं। ये देखिए यहाँ पे इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो यहाँ पे हमारी सब्ज़ी जो है वो 90% कुक हुई है। अभी हमें इसे थोड़ा और गलाना है तो हम इसमें आधा गिलास तक पानी ऐड कर देंगे। तो अब हम इसे कवर करके लो फ्लेम पे 10 मिनट तक कुक करेंगे फिर से। 10 मिनट बाद हम इसे चेक करेंगे तो देखिए हमारी सुपर हेल्दी और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी broccoli aloo shimla mirch gajar की सब्ज़ी तैयार है। अब यहाँ पे हम इसकी गार्निशिंग करेंगे। तो यहाँ पे मैंने फ्रेश coriander ले लिया, इसे बारीक कट कर लिया, इसे ऊपर ऐसे डाल देंगे हर तरफ। अब हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे रोटी या पराठे के साथ। तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी है और साथ ही बहुत ही हेल्दी भी है। I am sure जब आप इसे बनाएंगे ना तो आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो आप इसे ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपकी ये सब्ज़ी कैसी बनी है। तो friends, आज की ये recipe अगर आपको पसंद आए तो please mere video को like Karen और साथ ही मेरे चैनल को subscribe कर लें। Cook with sk fatima को प्लीज़ subscribe करिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।